rano chidiya उड़ते हुए जा रही थी कि उसे डोली चिड़िया आवाज देकर अपने पास बुलाती है।
रानी, जरा रुको तो, मेरी बात तो सुनो।
डोली की आवाज देने पर rano chidiya उड़ते हुए डोली के पास आ जाती है।
क्यों डोली बहन, क्या हुआ? आपने मुझे क्यों आवाज दी? क्या कोई काम है मुझसे? रानी, काम तो कोई नहीं, मगर मैं तुमसे ये पूछना चाहती हूँ कि तुम अपना पेड़ पर बना हुआ घोंसला छोड़कर उस गार में क्यों रहती हो?
rano chidiya डोली चिड़िया की बात सुनकर दिल ही दिल में कहती है,
डोली, अब मैं तुम्हें क्या बताऊं कि मैं उस गार में क्यों रहती हूँ। मैं तुम्हें सच भी तो नहीं बता सकती। क्या हुआ रानी, तुम कुछ बोल क्यों नहीं रही? डोली, अब मेरा मन पेड़ पर बने हुए घोंसलों में नहीं लगता, इसीलिए मैं गार में रहती हूँ क्योंकि मुझे अकेला रहना पसंद है। अच्छा, अब मैं च-
rano chidiya वहां से चली जाती है और फिर कुछ दाना लेने के बाद वो अपनी गार में वापस आ जाती है।
चिंटू, बेटा चिंटू, बाहर आ जाओ, मैं हूँ तुम्हारी मम्मा।
rano chidiya की आवाज को पहचान कर चिंटू उस पत्थर से बाहर आता है। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ रानी के पास आता है।
बेटा चिंटू, तुम ठीक तो हो? और मेरे जाने के बाद यहाँ पर कोई आया तो नहीं था? किसी ने तुम्हें देखा तो नहीं? नहीं मम्मा, आपके जाते ही मैं इस पत्थर के पीछे छिप जाता हूँ और जब तक आप आवाज नहीं देती तब तक मैं बाहर नहीं आता। मगर मम्मा, मुझे आज तक ये बात समझ नहीं आई कि आपने मुझे इस गार में क्यों छुपा रखा है और आप अकेली क्यों हैं? आपका अपना कोई परिवार नहीं है।
चिंटू की बात सुनकर rano chidiya कुछ सोच में पड़ जाती है और एक लंबी सांस भरकर चिंटू से कहती है,
देखो चिंटू बेटा, ये सवाल तुमने मुझसे कई बार किया है। आज मैं तुमको अपने परिवार के बारे में बता देती हूँ। एक दफा की बात है, हमारे जंगल में बहुत तेज तूफान आया हुआ था, मगर मैं उस तूफान में अपने दो छोटे-छोटे बच्चों के लिए दाना लेने गई हुई थी। अरे मेरे बच्चे, मेरे बच्चे कहाँ चले गए? कहीं उन्हें कुछ हो तो नहीं गया? मुझे जाकर देखना चाहिए।
इतना कहकर रानी जल्दी से वहां से उड़ जाती है। रानी उड़ते हुए थोड़ा ही दूर जाती है कि इसे जख्मी हालत में अपने दोनों बच्चे दिखाई देते हैं। रानी की तो मानो दुनिया ही खत्म हो चुकी थी।
मेरे बच्चे, मेरे बच्चे मुझे छोड़कर चले गए। इस जालिम तूफान ने मेरे बच्चे ही मुझसे छीन लिए। मैं बड़ी बदनसीब माँ हूँ, अपने बच्चों को मैं छोड़कर गई ही क्यों थी?
रानी की वो ज़िंदगी की सबसे मुश्किल रात आखिरकार गुजर ही जाती है। रानी चिड़िया अपने बच्चों के गम में अकेली और उदास बैठी हुई थी कि इसे अचानक ही आसमान में कुछ शोर सुनाई देता है। वो जब आसमान की तरफ़ देखती है तो उसे एक बाज और एक चील आपस में बुरी तरह से लड़ते हुए दिखाई देते हैं। बाज क्योंकि चील से ताकतवर था, इसलिए वो चील को मारकर वहाँ से चला जाता है। रानी उड़ती हुई चील के पास आ जाती है, मगर चील तो मर चुकी थी।
अरे इस बेचारी को तो बाज मार कर चला गया, ये तो बहुत बुरा हुआ।
रानी खुद से बातें कर ही रही थी कि उसे किसी बच्चे के रोने की आवाज़ सुनाई देती है। रानी उड़ती हुई उस तरफ़ जाती है। वो क्या देखती है कि करीबी उस चील का घोंसला था, जिसमें उस चील का छोटा सा बच्चा बैठा रो रहा था। रानी समझ गई थी कि चील ने अपने बच्चे के लिए ही अपनी जान गंवाई थी। चील के छोटे से बच्चे को देखकर चिड़िया को अपने बच्चों की याद आ जाती है।
वैसे भी मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है और अब इस बच्चे की माँ भी मर चुकी है, क्यों ना मैं इसे अपने साथ ले जाऊं।
और इसके बाद रानी चिड़िया उस छोटे से बच्चे को अपने साथ ले जाती है।
और फिर यूं मैं तुम्हें अपने साथ ले आई, मगर मैंने तुम्हें अपने पेड़ वाले घर में नहीं रखा, क्योंकि वहां पर सब जंगल के पक्षी तुम्हें मार डालते। क्योंकि हम सब पक्षी चीलों से डरते हैं, वो हमारे दुश्मन होते हैं। मगर मम्मा, मैं भी तो एक चील का बच्चा हूँ, आप उन पक्षियों जैसे बिल्कुल नहीं हैं। आप मुझसे कितना प्यार करती हैं और मेरा कितना ख्याल भी रखती हैं। मगर मम्मा, आप मुझे कभी छोड़कर तो नहीं जाएंगी ना? नहीं बेटा, मैं तुम्हें कभी भी छोड़कर नहीं जाऊंगी, क्योंकि मुझे पता है मैंने तुम्हें माँ बनकर पाला है और तुम मुझे कभी भी नुकसान नहीं पहुंचाओगे।
यूं ही काफी समय गुजर जाता है और अब वो चील का बच्चा काफी बड़ा हो चुका था, मगर अभी तक रानी चिड़िया उसे जंगल के पक्षियों की नजरों से छुपा कर रखती थी। इसीलिए उस बाज ने ना ही उड़ना सीखा था और ना ही शिकार करना। मम्मा, ये आसमान के पक्षी देखो तो कैसे उड़ते हैं, मेरा भी मन बहुत करता है आसमान में उड़ने के लिए।
चिंटू बेटा, मुझे माफ कर दो, मैंने ये सब कुछ तुम्हारी सुरक्षा के लिए ही किया था। अगर मैं तुम्हें बाहर जाने देती तो आज तुम और मैं दोनों जिंदा ना होते। अगर जंगल के किसी भी पक्षी ने तुम्हें देख लिया तो वो सब मिलकर हम दोनों को मार डालेंगे।
ठीक है मम्मा, अगर आप कहती हैं तो मैं बाहर नहीं जाता, मगर मुझे बहुत भूख लगी है।
ठीक है बेटा, तुम यहाँ पर बैठो, मैं तुम्हारे लिए कोई फल लाती हूँ।
फिर चिड़िया अपने बेटे के लिए कहीं से एक फल ले आती है। चिड़िया को फल ले जाते हुए कालू कौवा देख लेता है। ये चिड़िया इस गार में क्यों रहती है और रोज रोज ये इतने सारे फल किसको खिलाती है?
मुझे जाकर आज इस रात से पर्दा उठाना ही होगा। फिर वो कालू कौवा उड़ते हुए ranochidiya के पीछे चला जाता है। कालू कौवा ये देखकर तो हैरान रह जाता है कि वहाँ पर एक बहुत बड़ा बाज था जिसे ranochidiya वो फल खिला रही थी।
अच्छा तो ये बात है, मुझे अभी जाकर जंगल के पक्षियों को बताना होगा।
के बाद कालू कौवा जंगल के पक्षियों के पास पहुंच जाता है।
दोस्तों, तुम सबको पता है ranochidiya इतने अरसे से हम सबकी आंखों में धूल झोंक रही थी। उसने एक चील के बचे को पालकर हमारे लिए बहुत बड़ा खतरा पैदा कर दिया है।
कालू भैया, ये आप क्या कह रहे हैं? हम सबको तो यकीन ही नहीं हो रहा कि रानी ऐसा भी कर सकती है। कालू जी, चील, चील का बच्चा, ये आप क्या कह रहे हैं? मुझे तो चील के नाम से ही डर लगता है। रानी के बच्चों के मरने के बाद उसका दिमाग ही खराब हो गया है क्या? वो चील के साथ रह रही है। कालू जी, कैसे भी करके हमें उस बाज को मार देना चाहिए क्योंकि वो हमारे लिए खतरा हो सकता है।
कल्लो, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो, हमें अभी यहाँ से चलना चाहिए और उस बाज को मार डालना चाहिए क्योंकि वो अभी छोटा है।
इसके बाद वो सारे पक्षी मिलकर उस बाज को मारने के लिए वहाँ से चल पड़ते हैं। जब वो सब वहाँ पहुँचते हैं तो उन्हें देखकर चिंटू उसी पत्थर के पीछे छुप जाता है, मगर क्योंकि अब चिंटू बड़ा हो चुका था इसीलिए वो उस पत्थर के पीछे छुप नहीं पाया।
यही है, यही है वो चील का बच्चा, ये हम सबका दुश्मन है, चलो सब मिलकर इसे मार डालते।
कालू जी जल्दी करें, ऐसा ना हो कि वो रानी आ जाए और हमें इस बाज को मारने ना दे।
वो सारे पक्षी मिलकर चिंटू को एक पेड़ के साथ बांध देते हैं।
छोड़ दीजिए कालू अंकल, मैंने आप सबका क्या बिगाड़ा है, मुझे क्यों रस्सियों में आपने बांध रखा है?
चील के बच्चे, तू हमारा दुश्मन है, अब हम तुझे नहीं छोड़ेंगे।
इतने में ranochidiya भी वहां पर पहुंच जाती है। वो चिंटू को बंधा देखकर बहुत परेशान हो जाती है।
माँ आप आ गई, देखे मम्मा इन्होंने मुझे कैसे बांध रखा है, मैंने तो इनका कुछ नहीं बिगाड़ा।
कालू भैया, आपने मेरे चिंटू को क्यों बांध रखा है? आप सब गलत समझ रहे हैं, ये चिंटू किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा। प्लीज मेरे चिंटू को खोल दे।
नहीं, तुमने हम सबको मिलकर धोखा दिया है और ये चील का बच्चा है, ये हमारा दुश्मन है। आज नहीं तो कल ये हमें जरूर नुकसान पहुंचाएगा, हम इसे जिंदा नहीं छोड़ सकते।
नहीं, मुझ पर दया करें, ये बेचारा तो ना ही उड़ सकता है और ना ही शिकार कर सकता है, फिर ये आप सबको नुकसान कैसे पहुंचाएगा?
नहीं नहीं रानी, हम इसे जिंदा नहीं छोड़ सकते क्योंकि ये हमारे लिए खतरा है और अगर तुम इसके बीच में आई तो हम सब मिलकर तुम्हें भी मार डालेंगे।
ranochidiya बहुत डर जाती है और उसे अब पूरा यकीन हो चला था कि ये सब मिलकर चिंटू को मार डालेंगे और इसीलिए अब यही वक्त था कि चिंटू को अपनी ताकत का एहसास दिलाया जाए।
चिंटू बेटा, तुम एक बाज हो, तुम हम आम पक्षियों की तरह नहीं हो, तुम ज़ोर लगाकर ये रस्सियाँ तोड़ सकते हो। चिंटू बेटा, ये रस्सियाँ तुम्हारे लिए कोई माना नहीं, ये तुम्हारे आगे सिर्फ़ एक धागे हैं।
अपनी माँ की बातें सुनकर चिंटू जोश में आ जाता है और वो ज़ोर लगाकर सारी रस्सियाँ एक सेकंड में तोड़ देता है। चिंटू पूरी ताकत से अपने परों को फड़फड़ाता हुआ आसमान में तेज़ी से उड़ने लगता है। चिंटू को अपनी ताकत का एहसास हो चुका था। वो उड़ता हुआ अपनी माँ के पास आता है।
देखिए कालू अंकल, मम्मा ने मुझे पाल पोस कर इतना बड़ा किया है। मैं मम्मा को तो क्या आप सबको कभी भी कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, लेकिन अगर किसी ने मेरी मम्मा को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो मैं उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा।
उस छोटे से बाज का ये रूप देखकर सारे पक्षी डर के मारे काँप रहे थे।
देखा कालू भैया, और अगर चिंटू चाहे तो आप सबको एक मिनट में खा सकता है, मगर ये बिल्कुल भी ऐसा नहीं करेगा क्योंकि मैंने इसकी तरबियत ऐसी नहीं की और ये बिल्कुल हमारे जैसा है। आप सबको इससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं। इसके हमारे जंगल में होने से कोई भी पक्षी हमारी तरफ़ बुरी आंख से नहीं देख सकता।
रानी की बात सुनकर उन सब पक्षियों की जान में जान आ जाती है।
रानी बहन, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। हम सबको चिंटू को समझने में बहुत बड़ी भूल हो गई। आज के बाद हम सब इस जंगल में मिलकर रहेंगे।
हाँ हाँ रानी, चिंटू के होते हुए अब हमें डरने की कोई ज़रूरत नहीं।
रानी चिंटू के लिए बहुत खुश थी।
दोस्तों, चिंटू आपको कभी मायूस नहीं करेगा।
और अब चिंटू आजाद था। वो दूसरे पक्षियों के साथ आसमान में उड़ रहा था।